हाय एवरीवन, पिछले वीडियो में हमने बात किया था CSS के बारे में और आज हम लोग उसको थोड़ा प्रैक्टिकली टेस्ट करेंगे कि CSS एलिमेंट को आप लोग कैसे यूज़ करोगे। गाइस बेसिकली CSS दो टाइप से यूज़ होता है, पहला Inline CSS और दूसरा हम लोग CSS को लिंक करके कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस Inline CSS जो होता है, आप लोग किसी भी HTML टैग के अंदर आप लोग स्टाइल एलिमेंट को यूज़ करके, जो एट्रीब्यूट होता है स्टाइल एट्रीब्यूट को यूज़ करके हम लोग उसके अंदर स्पेसिफाई करते हैं कि उसमें क्या-क्या स्टाइल चेंजेस होने चाहिए। तो जो स्टाइल एट्रीब्यूट होता है वो CSS एलिमेंट्स को कैरी करता है। तो इसलिए हम लोग पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ अपना website. अपना website कुछ बेसिक सा भी इस, इस तरह सा दिख रहा है, कोई चेंजेस नहीं है। एंड uh, हम लोग आज CSS को यूज़ करके इसमें एक बैकग्राउंड कलर देंगे। इसका बैकग्राउंड बड़ा सा ऑफ सा लग रहा है, वाइट कलर का। तो in the end, at the end of this course हम लोग ऐसा कुछ website बनाएंगे जिसमें कि uh, ऐसे बैकग्राउंड हो, आपका फ़ोटो हो, आप में मतलब चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड हो। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत ही मॉडर्न website लग रहा है। तो वैसे ही हम लोग एक मॉडर्न website क्रिएट करेंगे। So guys, at the end of this course जैसे ही हम लोग CSS कंप्लीट करते हैं, you can be able to make your website better. आप लोग एक अच्छा डिज़ाइन का website बना सकते हो जिसमें कि ये बहुत ही बेसिक सा लग रहा है, but it doesn't look like a website जो कि 2021 में हो, जिसमें कि बहुत सारे अच्छे अच्छे डिज़ाइन हो, बैकग्राउंड कलर हो। आजकल आप लोग बहुत सारे ऐसे वेब डिज़ाइनिंग के टूल्स आते हैं जिसको कि यूज़ करके, जैसे कि वर्डप्रेस हो गया या फिर विक्स हो गया, जिसको कि यूज़ करके आप ब्यूटीफुल website बना सकते हो। बट यहाँ पे अगर आप लोग, जैसे ही हम लोग website बनाते हैं, बट ये जो website है उतना खास नहीं लग रहा, उतना अच्छा नहीं लग रहा। एंड जब आप लोग एक website को बेटर बनाने की कोशिश करते हो तो उसके लिए स्टाइल एलिमेंट को हम लोग यूज़ करते हैं, जिसको कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। तो आज में हम लोग थोड़ा सा coding करेंगे and I will tell you कि how to change the background. So guys, background change करने के लिए पहले हम लोग देख लेते हैं कि पहले हम लोग स्टाइल एलिमेंट के बारे में देख लेते हैं। Style attribute, sorry style attribute, then हम लोग MDN सर्च कर लेंगे, वेब डॉक्स, जो कि हम लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि स्टाइल को कैसे यूज़ किया गया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि ये बॉर्डर बनाने के लिए उन्होंने स्टाइल डिवीजन में यूज़ किया हुआ है। यहाँ पे बैकग्राउंड कलर दिया गया है और यहाँ पे बॉर्डर दिया गया है, मार्जिन वगैरह सब कुछ दिया गया है। तो यहाँ पे ये जो पी एलिमेंट है, जो कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे एक पैराग्राफ एलिमेंट उन्होंने क्रिएट किया हुआ है, इसमें हम लोगों ने मार्जिन, स्पेसिंग वगैरह हर चीज़ दे रखा है। तो ये Inline CSS के अंदर आता है। तो अभी हम लोग स्टाइल एलिमेंट को यूज़ करके बैकग्राउंड कलर डालेंगे। एंड बैकग्राउंड कलर डालने के लिए जैसे ही मैंने आप लोगों को बताया था कि एक वेब डेवलपर हमेशा जानता है कि जो भी उसको चीज़ चाहिए उसको वो इंटरनेट से सर्च करके उसको ऐड कर सकता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि MDN web docs हो गया, वो आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कैसे आप लोग बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है।
Change background colour, sorry colour का मैंने थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया, C O L O R M D N, ठीक है। तो बैकग्राउंड कलर का एलिमेंट हम लोगों को मिल गया है। आप लोग देख सकते हो कि बैकग्राउंड कलर यहाँ पे ब्राउन लिखा हुआ है and this one is brown. और इसको हम लोग मेनली हम लोग जब बैकग्राउंड कलर चेंज करते हैं तो उसके लिए हम लोग हेक्सागन कोड यूज़ करते हैं, जैसे कि ये हो गया एक हेक्सा कोड, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इसको कैसे फाइंड आउट करते हैं। सो गाइज अभी हम लोग इसी एलिमेंट को यूज़ करेंगे स्टाइल एट्रीब्यूट के, स्टाइल एट्रीब्यूट के अंदर, ठीक है। अभी हम लोग अपने website में चलते हैं एंड हमारा website कुछ इस तरह से दिख रहा है। हम लोग बॉडी एलिमेंट में अप्लाई करेंगे ताकि जितने भी पूरा हमारा जो website है उसमें ये अप्लाई हो। तो बॉडी के अंदर हम लोग एक स्टाइल एट्रीब्यूट क्रिएट करेंगे, स्टाइल एंटर। तो स्टाइल के अंदर हम लोग किसी भी कलर को, बैकग्राउंड कलर को डालने के लिए हम लोग लिख देते हैं background, sorry background enter, then हम लोग स्पेस कलर, कलर हम लोग डाल दिए। यहाँ पे हम लोग कलर डालने के लिए मैं आप लोगों को एक एग्जांपल दिखा देता हूँ, जैसे कि रेड मैंने डाल दिया यहाँ पे capital R E R E D. और आ, किसी भी एलिमेंट को जैसे आप लोग स्टाइल एलिमेंट क्रिएट करते हो तो उसको एंड करने के लिए यहाँ पे आ, ये पर्टिकुलर चीज़ को आपको डालना पड़ता है, वरना आपका ये एंड नहीं होता। मेक श्योर कि आप लोग इसको भूल ना जाओ, बहुत सारे लोग इस चीज़ में एरर क्रिएट करते हैं। तो कंट्रोल एस, अभी हम लोग अपने website में देख लेते हैं, control R and this looks really really bad. ये कलर बहुत ही बुरा लग रहा है। अभी हम लोग इसको रिमूव कर देते हैं फ़िलहाल के लिए। ओके, कंट्रोल एस, अभी हम लोग website में चलते हैं, control R and now it's okay. Red is, it was really a deep red, ठीक है। तो अभी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि कैसे आप लोग कोई भी डिज़ाइन करते हो तो वेब डिज़ाइनिंग के लिए आप लोग कलर्स कहाँ से ढूंढोगे, because you need to be a designer if you want to have a good web designing experience, because there is a designing term at the end. तो वेब डिज़ाइनिंग करने के लिए आप लोग जब भी वेब डिज़ाइन करते हो तो उसके लिए आप लोगों को थोड़े थोड़े कलर का नॉलेज होना चाहिए। And if you don't know about colours then there are two, one of my favourite website, I am also a designer, जो कि one of my favourite website में से एक है। पहला है कूलर्स डॉट सी ओ, जहाँ पे कि आप अपना खुद का कलर क्रिएट कर सकते हो, जैसे कि मेक ए पैलेट में क्लिक करके। And you can also explore trending colour palettes, जो कि मतलब uh, जो लोग डिज़ाइनर है उनमें बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में जो कलर्स चल रहे हैं। तो will explore trending colours. And another website let me tell you is colour hunt. यहाँ पे भी आप लोग ट्रेंडिंग कलर्स ढूंढ सकते हो, but you can not make palettes of your own. So guys I recommend कि आप लोग कूलर्स uh, को यूज़ करें। This is a really good website that I found online. And चलिए हम लोग इसका जो बैकग्राउंड कलर है कुछ इस तरह से कलर डाल सकते हैं हम लोग इसके बैकग्राउंड में। I like, I really like this greenish colour, और मे बी We can go for something lighter और हम लोग जा सकते हैं ऐसे ही कुछ पिंकिश कलर मे बी नो ये वाला जो कलर है मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं। जस्ट क्लिक करने से ही ऑटोमेटिकली कॉपी हो जाता है। अभी हम लोग अपने एटम ब्राउज़र में चलते हैं और यहाँ पे हम लोग पेस्ट कर देते हैं। एंड रिमेंबर कि इससे पहले आप लोगों को एक हैशटैग लगाना है कोई भी हेक्सागन कोड को यूज़ करने से पहले। एंड हमने इसको यूज़ कर लिया है control S and guys remember हमने एक पैकेज इंस्टॉल किया था एंड उसी पैकेज की वजह से ये अपने को दिखा रहा है कि ये कौन सा कलर है and that's really great and helpful. तो अभी हम लोग अपने website में चलते हैं और जैसे ही हम लोग कंट्रोल are दबाते हैं आप लोग देख सकते हो कि ये जो कलर अभी यहाँ पे आ गया है। And you can also go for many different colours. हम लोग कुछ और कलर भी चेंज करके देख लेते हैं, जैसे कि ये kind of like a pinkish colour है जिसको हम लोग चेंज करेंगे। This looks really dull. हम लोग यहाँ पे चेंज कर लेते हैं control P. Okay, so it's a pinkish colour. आप लोग देख सकते हैं कि कलर ऑटोमेटिकली यहाँ पे शो कर रहा है। कंट्रोल आर, सॉरी यहाँ पे हम लोगों ने सेव नहीं किया, कंट्रोल एस, और यहाँ पे जैसे हम लोग कंट्रोल आर दबाते हैं this looks like a pinkish colour. ठीक है, हमने इसका ये फोटो का बैकग्राउंड यहाँ से सही से रिमूव नहीं किया, so that's why it looks like this. I will change it later. तो गाइस यहाँ पे हमने ये वाला कलर ऐड किया, but you can also go for any colour that you like. यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स है। ओके, तो for the safe side I will go for a different colour, like I personally like yellow. Yellow is one of my favourite colour. ये वाला येलो, ओके, ये उसका कलर कोड है, आप लोग इसको कॉपी कर लिए। And this is colour hunt guys, आप लोग कलर हंट को भी यूज़ कर सकते हो। एंड दूसरा है कूलर्स डॉट सी ओ, सो हम लोग इस वाले कलर को यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। कंट्रोल we, sorry, हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। ओके, तो इससे पहले हैशटैग। तो अभी आप लोग देख सकते हो कि ये कुछ येलोइश कलर का आएगा। कंट्रोल एस और हम लोग website में जाते हैं, control R, and this looks okay. तो हम इसको बाद में भी चेंजेस कर सकते हैं, don't worry, you can go for any colour that you like. तो गाइस यहाँ पे हम लोगों ने अभी बैकग्राउंड कलर चेंज कर लिया। तो ऐसे ही अगर किसी भी चीज़ में आप लोग चेंजेस करना चाहते हो, जैसे कि हम अगर चाहते हैं कि टेबल में चेंजेस करें या फिर एच आर एलिमेंट में चेंजेस करें, तो इसके इन बिटवीन आप लोगों को ऐसे ही स्टाइल एट्रीब्यूट को क्रिएट करना पड़ेगा HTML टैग के अंदर, और HTML टैग के अंदर ऐसे ही स्टाइल HTML एट्रीब्यूट को क्रिएट करके उसके अंदर आप लोग ये वैल्यूज ऐड कर सकते हो। तो ऐसे ही आप लोग चेंजेस कर सकते हो। बट गाइज ये एक काफ़ी डिफिकल्ट प्रोसेस है, बिकॉज अगर आप लोग किसी भी चीज़ में चेंजेस करना चाहते हो, अगर आप लोग लेट सपोज कि जितने भी एच आर टैग है या फिर जितने भी uh, यहाँ पे लिस्ट एलिमेंट है या फिर जितने भी हेडिंग एलिमेंट है, अगर आप इन सारे में एच थ्री, एच फोर जितने भी जितने भी एलिमेंट्स है HTML में, अगर इन सारे में चेंजेस आप लोग साइमल्टेनियसली करना चाहते हो, एक ही जगह से करना चाहते हो, देन it will be really difficult. और अगर आप लोग uh, सारे एच थ्री एलिमेंट में चेंजेस करना चाहते हो देन आप लोगों को बार बार बैकग्राउंड कलर जो मे बी उसके जो प्रॉपर्टीज़ है उसको बार बार चेंज करने में आप लोगों को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होगी, आप लोगों को बार बार कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। And when it is a really big website, जब भी बहुत बड़ा website हो जाता है आप लोगों को और भी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है जब आप लोग इसको चेंजेस करने की कोशिश करते हो तो। तो इसीलिए हम लोग इसके बाद में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे हम लोग इसको और इफेक्टिवली यूज़ कर सकते हैं। And this type of C S S, ये जो टाइप ऑफ सी एस एस हम लोग अभी कर रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं Inline CSS। मतलब ये जो बॉडी टैग है इस लाइन के अंदर ही हम लोग सी एस एस जो प्रॉपर्टीज़ है उसको ऐड कर रहे हैं। इसके बाद हम लोग Inline CSS के बाद मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि कैसे हम लोग अपना एक सी एस एस का शीट बनाएं और उसको कनेक्ट करके हम लोग उसको कैसे यूज़ करें। And in the next video I will be telling you about that. तो गाइज आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, आप लोगों को कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। एंड रिमेंबर ये दो website के नाम, काइंडली रिमेंबर इट बिकॉज आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेंगे in future. So guys I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। So thank you guys, thanks for watching this video.